Hello friends, welcome to Jani talks. तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स के बहुत ही शानदार प्रश्न जो कि आपके रहने वाले हैं HP secretariat clerk exam के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण। तो दोस्तों HP secretariat clerk exam के लिए ये जो हमारी क्लास है ये 31 क्लास है। अगर इससे पहले की 30 क्लासेज आपने नहीं देखी है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को पुस्टअप कर सकते हैं। और अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, Chinese traveller visited India primarily because they were. चीनी यात्रियों ने प्रधानता भारत की यात्रा की क्योंकि वे, दोस्तों जो चाइनीज ट्रैवलर थे जिन्होंने भारत की यात्रा करी थी, तो क्यों करी थी? क्योंकि दोस्तों वह बौद्ध धर्म में रुचि रखते थे, इंटरेस्टेड इन बुद्धिज्म। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं कौन कौन से प्रसिद्ध चीनी यात्री थे जिन्होंने भारत की यात्रा करी। तो प्रथम जो चीनी यात्री था जिसने भारत की यात्रा करी थी दोस्तों वो था फाहियान। फाहियान ने चंद्रगुप्त द्वितीय जो था, गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय, उसके समय भारत की यात्रा करी थी। और दोस्तों जो उसमें जो प्रसिद्ध विश्वविद्यालय थे वहाँ पर उन्होंने अध्ययन किया था और भारत के बारे में जानकारी प्राप्त करी थी। और उसके बाद दोस्तों हेनसांग ने, चाइनीज़ यात्री हेनसांग जो था वो भारत आया था और वह हर्षवर्धन के समय भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Chandragupta Maurya was born in. Chandragupta Maurya का जन्म कब हुआ तो आपको बताना है। तो दोस्तों जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं इनका जो जन्म हुआ है ये हुआ था 340 बीसी में। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। कई जगह दोस्तों 340 है, कई जगह 345 है, तो इनके जन्म को लेकर भी काफ़ी मतभेद देखने को मिलते हैं, लेकिन इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 340 बीसी। और जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं दोस्तों यह मौर्य वंश के संस्थापक थे। यह तीन सौ बाईस जो 322 बीसी है उस उसमें राजा बने थे, यानी कि 322 बीसी में इन्होंने नंद वंश को समाप्त करके मौर्य वंश की स्थापना करी थी। किसकी सहायता से दोस्तों? तो इसके इनके जो प्रधानमंत्री थे वो थे विष्णुगुप्त, जिन्हें चाणक्य के नाम से जाना जाता है। और दो सौ स्थान, दो सौ सतानवे बीसी में दोस्तों इनकी मृत्यु हो गई थी। इनकी मृत्यु कहाँ हुई है? तो कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु हुई है। इन्होंने जैन धर्म को अपना लिया था। नेक्स्ट है, who was called India's Napoleon. कौन भारत भारतीय नेपोलियन कहलाता है? तो आपको बताना है भारत के नेपोलियन के नाम से किसे जाना जाता है, कौन से गुप्त शासक को? तो दोस्तों भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, समुद्रगुप्त। तो दोस्तों ये गुप्त जो राजवंश था उसके चौथे शासक थे, जो चंद्रगुप्त प्रथम गुप्त के शासक थे, उनके यह पुत्र थे जो समुद्रगुप्त थे। कहा जाता है दोस्तों जो समुद्रगुप्त थे ये अपनी विजयों के लिए, यानी कि जो युद्ध थे, इन्होंने एक भी युद्ध अपने उसमें नहीं हारा था। इनको इसी कारण जो प्रसिद्ध इतिहासकार हैं बी ए स्मिथ, उन्होंने भारतीय नेपोलियन की संज्ञा दी है। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, समुद्रगुप्त।
इन्होंने दक्षिण भारत पर पूरे विजय प्राप्त करी थी, उत्तर से लेकर दक्षिण भारत तक। नेक्स्ट है Mahabalipuram reveals the interest of arts of. Mahabalipuram dash dash की कला की रुचि को उद्घाटित करता है। दोस्तों जो महाबली का परिपुरम का जो मंदिर है, जो महाबलीपुरम मंदिर है, इसकी जो स्थापना करी गई थी वो हो पल्लवों के द्वारा, जो पल्लव राजा थे उनके द्वारा करी गई थी। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, पल्लवाज। जो महाबलीपुरम का जो रथ मंदिर है उसका निर्माण नरसिम्हा देवा जो राजा था पल्लवों का, नरसिम्हा देवा, उसके द्वारा करवाया गया था। बात करें पल्लव वंश की तो दोस्तों इसकी राजधानी जो थी वो थी कांचीपुरम या फिर कांची, और इसकी स्थापना जो पल्लव राजवंश है इसकी स्थापना सिंह विष्णु के द्वारा करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है during Akbar reign who was the finance minister of the Mughal empire. Akbar के शासन के दौरान मुगल साम्राज्य का वित्त मंत्री कौन था? तो फाइनेंस मिनिस्टर जो था अकबर के इसमें वो था दोस्तों राजा टोडरमल। ऑप्शन इसका ए जो है वो सही हो जाएगा, राजा टोडरमल। जो मानसिंह था दोस्तों ये प्रसिद्ध सेनापति था अकबर का, और जो बीरबल जो था यह अकबर के द्वार दरबार में प्रसिद्ध वजीर था या फिर जो अकबर था उसका सहायक था। और तानसेन जो था ये प्रसिद्ध म्यूजिशियन था, संगीतकार था अकबर के दरबार में। नेक्स्ट है Quwwat ul Islam mosque was built by. तो कुबत उल इस्लाम जो मस्जिद है इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? दोस्तों जो कुबत उल इस्लाम मस्जिद है इसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा करवाया गया था। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो था दोस्तों दिल्ली सल्तनत का प्रथम शासक था और भारत में पहली मस्जिद का जो निर्माण का श्रेय है ये कुतुबुद्दीन ऐबक को दिया जाता है। और कुबत उल इस्लाम मस्जिद जो है भारत की पहली मस्जिद मानी जाती है। और इन्हीं के द्वारा ही दोस्तों अजमेर में जो अढ़ाई दिन का झोंपड़ा मस्जिद है वो भी बनवाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है Sardar Vallabh Bhai Patel was equated with. Sardar Vallabh Bhai Patel बराबर माने जाते हैं तो किसके बराबर माने जाते हैं? तो दोस्तों जो सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं ये बराबर माने जाते हैं बिस्मार्क के, Otto von Bismarck. Option D जो है वो सही हो जाएगा। तो बिस्मार्क कौन थे दोस्तों? तो ये दोस्तों जो जर्मनी है, जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क ने काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ये जर्मनी का प्रथम वाइस चांसलर या फिर चांसलर बना था। तो बिस्मार्क इसका सही आंसर हो जाएगा। I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। वीडियो आपको पसंद आई है वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें अगर पहली बार चैनल पर आप विजिट कर रहे हो। फर्स्ट नेक्स्ट है which was the first English ship that came to India. Bharat आने वाला पहला अंग्रेजी जहाज कौन था? तो ये था दोस्तों रेड ड्रैगन। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। रेड ड्रैगन जहाज जो था ये अंग्रेजों का पहला जहाज था भारत आने वाला। और दोस्तों जो पुर्तगाली थे उनके साथ इनकी लड़ाई हुई थी रेड ड्रैगन जहाज के साथ जो हो सवाली की लड़ाई है वो इसी जहाज़ में हुई थी या फिर इसी जहाज़ के विरुद्ध हुई थी पुर्तगालीज और ब्रिटिश जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उनके बीच। नेक्स्ट है the chairman of drafting committee of the constitution of India was.
भारत के संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो आपको बताना है। तो प्रारूप समिति जो थी इसके जो अध्यक्ष थे दोस्तों वो थे doctor B R Ambedkar. Option C correct हो जाएगा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो जो प्रारूप समिति थी दोस्तों इसमें जो कुल मेंबर थे वो थे सेवन। तो एक तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर हो गए, उसके अलावा छह अन्य सदस्य थे। मैं आपको उनके नाम बताता हूँ। के एम मुंशी एक हो गए, D P Khaitan, T T Krishnamachari और फिर उसके बाद दोस्तों जो कृष्णा स्वामी अयंगर हो गए, ग्वाल, कृष्णा स्वामी अयंगर हो गए, कृष्णा स्वामी अय्यर हो गए, गोपाला स्वामी अयंगर हो गए, उसके बाद मोहम्मद सादुल्ला जो थे वो थे, और उसके बाद T T Krishnamachari, B L Mitra जो थे उनकी मृत्यु या फिर उन्होंने किसी कारणवश अपना स्थान वापस ले लिया था और टी टी कृष्णमाचारी जो है ये डी पी खेतान की जगह नियुक्त हुए थे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है United Nation Organisation is listed in which list of the Indian Constitution. तो आपको बताना है संयुक्त राष्ट्र संघ भारतीय संविधान की किस सूची में सूचीबद्ध है। दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ जो यूएनओ है ये लिस्टेड है यूनियन लिस्ट में, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा संघ, इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है from whom CAG works as a friend philosopher and guide. किसके लिए जो कैग है कंट्रोलर ऑडिटर जनरल जो है वो एक मित्र, दार्शनिक और मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। दोस्तों जो लोक लेखा समिति होती है public account committee, option A सही हो जाएगा। इसके लिए जो कैग है वो वर्क्स करता है as friend philosopher and guide. और जो कैग है इसका वर्णन आर्टिकल दोस्तों one forty eight, one forty eight to one fifty one में जो है इसका वर्णन है। नेक्स्ट है a member of parliament will be suspended from his membership if he absents the house continuously for. तो आपको बताना है कोई संसद का सदस्य अपनी सदस्यता से निलंबित हो जाएगा यदि वे सदन से निरंतर अनुपस्थित होता है। तो दोस्तों यदि कोई सदस्य बिना कोई नोटिस जारी किए हुए यानी बिना किसी को बताए हुए अगर साठ दिन से ज़्यादा के लिए एब्सेंट रहता है तो दोस्तों उसको अपनी सदस्यता से निलंबित कर दिया जाता है। तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा साठ दिन के लिए। नेक्स्ट है which is not an eligibility of the जज of Supreme Court in India. कौन सी भारत में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की अर्हता नहीं है, कौन सी शर्त नहीं है, यानी कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं है। तो दोस्तों वह भारत का नागरिक हो ये आवश्यक है, किसी उच्च न्यायालय में कम से कम दस वर्ष प्रैक्टिस होना चाहिए और वह विधिवेत्ता होना चाहिए। लेकिन ऑप्शन बी जो है ये एलिजिबिलिटी नहीं है कि आयु पैंतीस वर्ष होनी ही चाहिए। ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है the metamorphism of shale occurs in which rock. स्लेटी पत्थर का कायांतरण किस चट्टान में होता है? तो जो स्लेटी पत्थर का कायांतरण है ये होता है स्लेट में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा स्लेट। नेक्स्ट है what is the approximate circumference of earth. पृथ्वी की परिधि कितनी है आपको बताना है। दोस्तों पृथ्वी की जो परिधि है वो लगभग है चालीस हज़ार किलोमीटर। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा चालीस हज़ार किलोमीटर।
तो बात करते हैं अर्थ की दोस्तों, बात करें अर्थ की रेडियस की, तो इसकी जो रेडियस है वो है 6378 किलोमीटर, 6378 किलोमीटर अर्थ की रेडियस है। और बात करें इसके डायमीटर की, तो इसका जो डायमीटर है दोस्तों वो है 12700, कई जगह 42 होता है और कई जगह बारह हज़ार सात सौ छप्पन भी होता है, यानी कि इसका नॉर्थ पोल और साउथ पोल के आधार पर अलग अलग इसका जो डायमीटर है वो मापा जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, the seismic sea waves which reach to coast at a very high forces, अति उच्च बल से तट पर पहुंचने वाली भूकंपी समुद्री तरंगे जो हैं वो क्या कहलाती हैं? तो उनको कहा जाता है सुनामी। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, सुनामी। और दोस्तों सुनामी जो है यह जापानी भाषा का एक शब्द है। नेक्स्ट है, which city is located on the banks of the river Brahmaputra. आपको बताना है कौन सा शहर ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे स्थित है। तो ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे जो शहर स्थित है दोस्तों वो है डिब्रूगढ़। ऑप्शन ए जो है, सॉरी ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, डिब्रूगढ़। तो कहाँ है दोस्तों? ये है असम में। और बात करें कानपुर की दोस्तों, तो कानपुर जो है ये गंगा नदी के किनारे स्थित है। श्रीनगर जो है ये झेलम नदी के किनारे स्थित है और लखनऊ जो है ये गोमती नदी के किनारे स्थित है। तो ऐसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं इनसे संबंधित। नेक्स्ट है, Nagpur gets scanty rainfall because it is located with reference to Sahyadri mountain towards. Nagpur में कम वर्षा होती है क्योंकि यह सह्याद्री पर्वतमाला के सापेक्ष स्थित है। तो ये स्थित है दोस्तों लीवार्ड साइड, यानी कि अनुवाद की ओर। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, लीवार्ड साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which crop is largely produced in India. Bharat में कौन सी फसल सर्वाधिक उत्पादित होती है? तो सर्वाधिक उत्पादित होने वाली जो भारत में फसल है वो है दोस्तों राइस। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, चावल इसका सही आंसर है। तो सबसे ज़्यादा चावल भारत के कौन से स्टेट में उगाया जाता है दोस्तों? यह है वेस्ट बंगाल। नेक्स्ट है, which bio reserve in India is the natural habitat for lions. आपको बताना है भारत में कौन सा जैव आरक्षित क्षेत्र सिंहों का प्राकृतिक आवास है। दोस्तों जो गुजरात के गिर वन है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। गिर जो है यह जैव आरक्षित क्षेत्र है, सिंहों का जो प्राकृतिक आवास है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, गिर वन। और काजीरंगा जो है ये कहाँ है? ये है असम में। ये जो एक सींग वाला गैंडा है उसके लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, which is the regulator of the credit rating agency in India. Bharat में साख मूल्य निर्धारण संस्था का नियंत्रक कौन है? तो यह है दोस्तों सेबी। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, SEBI, stock exchange board of India. आप कमेंट करके बताएं सेबी की स्थापना कब हुई थी और कौन सी समिति के सिफारिश पर हुई थी। नेक्स्ट है, taxes on profession can be levied by. जो भी मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं दोस्तों उसको आप डिटेल में बताया करें। अगर जो भी कोई इसको डिटेल में कमेंट करेगा, इसके बारे में बताएगा, उसके कमेंट को मैं पिन कर दूंगा। नेक्स्ट है, taxes on profession can be levied by, वृत्ति कर लगाए जा सकते हैं। तो दोस्तों जो टैक्सेस ऑन प्रोफेशन हैं ये लगाए जाते हैं ओनली स्टेट गवर्नमेंट, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, केवल राज्य सरकार के द्वारा।
नेक्स्ट है which is a condition of delayed blood clotting, विलंबित रक्त स्कंदन की स्थिति क्या है? तो दोस्तों जब रक्त का थक्का नहीं बनता है तो उससे संबंधित एक रोग होता है, उसे हीमोफीलिया कहा जाता है। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, हीमोफीलिया। तो ये जो है दोस्तों एक अनुवांशिक रोग है और इसमें रक्त का थक्का नहीं बनता है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, हीमोफीलिया। नेक्स्ट है uric acid is chief nitrogenous waste of which of following. Uric अम्ल निम्नलिखित में से किसका मुख्य नाइट्रोजनी अपशिष्ट है? तो यूरिक जो एसिड है दोस्तों ये मुख्य नाइट्रोजीनियस वेस्ट है पक्षियों का। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, पक्षियों का। और बात करें मनुष्य की दोस्तों चीफ नाइट्रोजीनियस वेस्ट की, तो वो यूरिया और अमोनियम आते हैं। और यहाँ पर यूरिक एसिड पूछा है तो यह है पक्षियों का, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है at which of the following place weight of an object is maximum. निम्नलिखित में से किस स्थान पर किसी वस्तु का भार अधिकतम होगा? तो दोस्तों ये होता है gravitational acceleration due to gravity के कारण, और किसी वस्तु का जो भार अधिकतम होता है वो होता है एट पोल्स। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ध्रुवों पर। और जो भूमध्य रेखा है उस पर आ, कम जो वेट है वो पाया जाता है, ऑप्शन बी भूमध्य रेखा पर। और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा एट पोल्स, यानी कि यहाँ पर मैक्सिमम पूछा है तो इसका आंसर होगा एट पोल्स। नेक्स्ट है दोस्तों which is a good conductor of heat but a bad conductor of electricity. कौन उष्मा का सुचालक है परंतु विद्युत का कुचालक है? तो जो माइका है, अभ्रक है दोस्तों, यह उष्मा का सुचालक है लेकिन विद्युत का कुचालक है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, अभ्रक। और बात करें माइका की तो दोस्तों पूरे वर्ल्ड का सिक्सटी परसेंट माइका जो है इसका जो प्रोडक्शन है वो भारत में होता है और सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश में यह पाया जाता है। नेक्स्ट है ब्रास इज मेड ऑफ, आपको बताना है पीतल बना होता है। तो पीतल जो है ये कौन से किसकी मिश्र धातु है? तो दोस्तों ये है copper and zinc, option A सही हो जाएगा, तांबा और जस्ता की है। जो पीतल है ये बना होता है तांबा और जस्ता से। और बात करें दोस्तों जो ब्रॉन्ज है, ब्रॉन्ज है उतनी बन, मिलकर बनती है तांबा और टिन से, यानी कि कॉपर और टिन की मिश्र धातु है ब्रॉन्ज। नेक्स्ट है chemically philosopher wool is a, तो रासायनिक रूप से फिलोसफर वूल क्या है? तो दोस्तों ये है जिंक ऑक्साइड, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। इसका जो फॉर्मूला होता है केमिकल वो होता है जेड एन ओ। जो फिलोसफर वूल है वो कहा जाता है जिंक ऑक्साइड को। नेक्स्ट क्वेश्चन है Indian women's hockey team won which position in the Asia Cup twenty twenty, twenty twenty two. तो दोस्तों एशिया कप 2022 में जो भारतीय महिला हॉकी टीम थी उसका तीसरा स्थान था, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, third rank. Next, which country recently launch the Hwasong 12 mid range ballistic missile. तो किस देश ने हाल ही में मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल हवासोंग 12 लॉन्च करी? तो ये करी दोस्तों नॉर्थ कोरिया के द्वारा, ऑप्शन सी से हो जाएगा नॉर्थ कोरिया। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thanks for watching, God bless you all.